सो हेलो गाइस, अब जैसा कि तुम लोग जानते ही हो मार्वल यूनिवर्स के अंदर एसगार्डियंस हमें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट देखने को मिले हैं। इन जनरल सभी नॉर्स गॉड हमें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट देखने को मिले हैं। ना मार्वल कॉमिक्स के अंदर बाकी सारे डिफरेंट पैंथियंस भी एग्जिस्ट करते हैं, but to be honest none of them are as prominent as Asgardians. और जिस किसी को भी एसगार्डियन कॉस्मोलॉजी के बारे में पता है उसे 9 रियल्म्स के बारे में भी पता ही होगा। वेल, कॉमिक्स के अंदर, मार्वल कॉमिक्स के अंदर हमें एक्चुअली 9 नहीं बल्कि 10 रियल्म्स देखने को मिले हैं और ये 10 रियल्म्स काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग निकल के आते हैं और आज इन्हीं के ऊपर अपन बात करेंगे। जहां आज की इस वीडियो में मैं मार्वल यूनिवर्स के इन्हीं 10 रियल्म्स को डिस्कस करने वाला हूं कि आखिर एसगार्डियन कॉस्मोलॉजी के ये 10 रियल्म्स क्या निकल के आते हैं। सो ये वीडियो सच में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। So without wasting any more time चलिए शुरू कर लेते हैं आज के इस अमेजिंग वीडियो को। नाउ इन केस जिन लोगों को पता नहीं है तो बेसिकली मार्वल कॉमिक्स के अंदर एसगार्डियन कॉस्मोलॉजी के जो 10 रियल्म्स हमें देखने को मिले हैं वो सेपरेट वर्ल्ड्स निकल के आते हैं, सेपरेट डायमेंशंस निकल के आते हैं, where some are planets and some are full fledged universes. और ये सभी के सभी डायमेंशंस, ये सभी के सभी वर्ल्ड्स, ये सभी के सभी रियल्म्स जो हैं एक्चुअली में कनेक्टेड हैं इग्द्रिसिल के वजह से, जिसे हम द वर्ल्ड ट्री के नाम से भी जानते हैं, जिसके रूट्स इन सभी 10 रियल्म्स तक फैले हुए हैं। और इसी के ज़रिए ये सारे 10 रियल्म्स कह सकते हो कि अपना शेप लेते हैं और कॉन्स्टेंटली अपने आप को अलाइव रखते हैं। और उस बेसिस से अगर देखा जाए तो अब यहाँ पे अपन बात करेंगे उन 10 रियल्म्स की जो मार्वल कॉमिक्स के अंदर हमें देखने को मिले हैं। Starting off with Asgard. Now Asgard के बारे में तुम सभी जानते ही हो। Asgard is the realm of the Asgardians, जहां हमें सारे नॉर्स गॉड देखने को मिले हैं, नॉर्स पैंथियन के गॉड्स देखने को मिलते हैं। Characters like Thor, Loki, Odin, Frigga, they all resides from here. और हमें पता है कि एसगार्ड एक काफ़ी कह सकते हो कि प्रोमिनेंट जगह है, काफ़ी प्रोमिनेंट रियल्म है when it comes to the Marvel comics. और एसगार्ड कहीं ना कहीं 10 रियल्म्स में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट में से एक हमें देखने को मिलता है, जो एक काफ़ी ज़्यादा मैजिकल जगह निकल के आती है, जहां एसगार्ड फुल ऑफ मैजिक है, फुल ऑफ सॉर्सरी है। और एसगार्ड में हमें पर्टिकुलरली दो सीजन्स देखने को मिलते हैं जो निकल के आते हैं perpetual winter and perpetual summer. जिसके साथ साथ एसगार्ड काफ़ी ज़्यादा कह सकते हो कि मार्वल के कॉस्मोलॉजी का एक इंपॉर्टेंट पार्ट भी निकल के आता है, जहां बाइफ्रॉस्ट भी एसगार्ड ही में कह सकते हो काइंड ऑफ क्रिएट हुआ था, जिसे हम रेनबो ब्रिज के नाम से भी जानते हैं, जो एसगार्ड को और मिडगार्ड को कनेक्ट करता है। इसके अलावा हमें सिटी ऑफ एसगार्ड देखने को मिला है, जो एसगार्ड का कैपिटल निकल के आता है। हमें नॉरहाइम देखने को मिला है, जो एसगार्डियन प्रोविंस है। इसके अलावा हमें सी ऑफ मिस्ट देखने को मिला है एसगार्ड में, the water body that connects Asgard with the Isle of Silence. और साथ ही साथ यही हमें वैलहैला भी देखने को मिला है, that is the place of the honoured dead. जिस बेसिस से अगर देखा जाए तो एसगार्ड सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट रियल में से एक निकल के आता है।
Next up we have Midgard. अब ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि किसी को मिडगार्ड के बारे में नहीं पता होगा। It is the realm of the earthlings. Midgard earth निकल के आता है। मिडगार्ड या फिर कहो earth is the most important planet in the our solar system और यहीं हमारे सारे के सारे मेन सुपर हीरोज़ रिसाइड करते हैं। एवेंजर्स, स्पाइडरमैन, एक्समैन, जितने भी इंपॉर्टेंट मार्वल कैरेक्टर्स हमें देखने को मिले हैं वो मिडगार्ड से ही बिलोंग करते हैं। और उस बेसिस से अगर देखा जाए तो सिंस मिडगार्ड 10 रियल्म्स का पार्ट है तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ल्ड निकल के आता है, कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट डायमेंशन निकल के आता है, जिसके वजह से ही ये चीज़ सेंस भी बनाती है कि क्यों हमें अर्थ पे इतने ज़्यादा कांस्टेंट प्रॉब्लम्स कॉन्स्टेंटली देखने को मिलते जाते हैं। कॉज मिडगार्ड या फिर कहो earth is a part of a way bigger cosmology. और उस बेसिस से अगर देखा जाए तो मुझे मिडगार्ड के बारे में ज़्यादा कुछ एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है ही नहीं, अपन सब अर्थ के बारे में अच्छे से जानते ही हैं। Next up we have Alfheim. अब आल्फहाइम हमें the realm of the elves देखने को मिला है, जहां आल्फहाइम बेसिकली 10 रियल्म्स का हाईएस्ट पॉइंट निकल के आता है। It is on the top of the world tree. और उस बेसिस से अगर देखा जाए तो ये हमें एक काफ़ी ब्यूटीफुल जगह देखने को मिली है, जहां Alfheim is a kingdom of enchanted forest, vegetation, rivers and beautiful gardens, जिसके साथ साथ यहाँ सेवरल डिफरेंट ट्राइब्स भी एग्जिस्ट करती हैं, जैसे कि लाइट एल्व्स, पिक्सीस और मरमेड्स। और साथ ही साथ यहाँ हमें यूनिकॉर्न्स भी देखने को मिले हैं। ओवरऑल अगर देखा जाए तो आल्फहाइम एक काफ़ी ब्यूटीफुल रियल्म निकल के आता है, which was ruled by Lord Frey and his lady wife Gerd. और तो और Thor, young Thor and young Loki basically were sent there during their training. और उस बेसिस से अगर देखा जाए तो एसगार्ड और आल्फहाइम के बीच का रिलेशन हमें काफ़ी बढ़िया देखने को मिला है। Ljosalfar is the capital of this realm और इसके साथ साथ सी ऑफ मारमोरा भी यहीं से बहती है, जिस बेसिस से अगर देखा जाए तो this is one of the most beautiful realms in all of Yggdrasil. Next up we have Vanaheim. अब वानाहाइम बेसिकली हमें द रियल्म ऑफ वानिर देखने को मिला है, which is also located on the highest level of Yggdrasil. अब अगर देखा जाए तो वानाहाइम में हमें वानिर देखने को मिलते हैं, who are the sister race to the Asgardians. और उस बेसिस से अगर देखा जाए तो वानिर जो है मास्टर्स ऑफ सॉर्सरी और मैजिक निकल के आते हैं और बेसिकली उन्हें जाना जाता है उनके स्पेसिफिक टैलेंट के वजह से और क्योंकि वो फ्यूचर को प्रेडिक्ट कर सकते हैं इस वजह से। और अगर देखा जाए तो वानाहाइम भी एक काफ़ी इंटरेस्टिंग रियल्म निकल के आता है, which is filled with vast forest, field and plains, जहाँ काफ़ी सारे different races such as rock trolls और ओगर्स भी एग्जिस्ट करते हैं। और उस बेसिस से अगर देखा जाए तो this realm is filled with ruins of gigantic mountain size castles and citadels, जिसके वजह से वानाहाइम के अंदर हमें काफ़ी सारे र्यून्स और अबैंडन्ड सिटीज़ भी देखने को मिले हैं। और ओवरऑल यहाँ भी काफ़ी सारे ओल्ड एसगार्डियंस अभी भी एग्जिस्ट करते हैं।
Next up we have Jotunheim. Now Jotunheim हमें the realm of the giants देखने को मिला है, जहां Jotunheim exist on the middle of the world tree. और उस बेसिस से अगर देखा जाए तो योतुनहाइम हमें एक काफ़ी ठंडी जगह देखने को मिली है, जहां हर तरह के जाइंट्स एग्जिस्ट करते हैं, frost giant, storm giants, brine giants, काफ़ी तरह के giants. It is a cold and barren world with very little sunlight which contributes to a near perpetual winter, जिसके वजह से योतुनहाइम में हमेशा ठंड रहती है। और तुम में से मैक्सिमम लोगों को पता ही होगा कि लोकी ओरिजिनली योतुनहाइम से ही बिलोंग करता है। और उस बेसिस से अगर देखा जाए तो योतुनहाइम की जो है कह सकते हो कि हमें कुछ बहुत ही ज़्यादा एपिक जैसी चीज़ें देखने को नहीं मिली हैं, बट स्पेसिफिकली जो फ्रॉस्ट जाइंट्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा तगड़े किस्म के वॉरियर्स निकल के आते हैं, जिसके साथ साथ योतुनहाइम में हमें कुछ इंटरेस्टिंग प्लेसेस भी देखने को मिली हैं, such as knife river, well of crimson waters, valley of the storm giants etcetera etcetera, जो चीज़ योतुनहाइम को भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रियल्म बना देता है। Next up we have Nidavellir. Nidavellir हमें the realm of the dwarfs देखने को मिला है, या हमें बौनों की दुनिया देखने को मिली है, which is also located in the middle region of the world tree and it is part of the same dimension as Asgard. अब अगर देखा जाए तो जो ड्वार्फ्स हमें देखने को मिले हैं, जो बौने हमें देखने को मिले हैं, वो अंडरग्राउंड वर्क करते हैं, वो कार्विंग करते हैं, वो वेपन्स एक्सपर्ट निकल के आते हैं। और 10 रियल्म्स के अंदर जितने भी हमें सबसे स्ट्रॉन्ग वेपन्स वगैरह देखने को मिले हैं वो सभी बेसिकली निदावेलर से ही बिलोंग करते हैं ओरिजिनली, बिकॉज जो ड्वार्फ्स की रेस है they are capable of crafting the most powerful weapons in all of 10 realms, जो चीज़ निदावेलर को एक काफ़ी इंटरेस्टिंग प्लेस बना देता है। और तो और यहाँ हमें काफ़ी सारी इंटरेस्टिंग लोकेशंस भी देखने को मिली हैं, जैसे कि एंडलेस फ्लेम से भरा स्वॉम्प हो गया, नाइटमेयर प्लांट से भरा फॉरेस्ट हो गया, mountain steel storm, sunless sea, ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें जो है निदावेलर में एग्जिस्ट करती है, जो चीज़ इसे काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रियल्म बना देती है। Next up we have Svartalfheim. Svartalfheim को हम डार्क वर्ल्ड के नाम से भी जानते हैं, that is the realm of the dark elves. अब अगर देखा जाए तो वार्तलहाइम में basically dark dark elves exist करते हैं and the climate of the realm has been shown to be heavily wooded, जहाँ यहाँ काफ़ी सारे dark elves towns, villages, castles हमें देखने को मिले हैं डॉक्टिंग अक्रॉस ग्रीन लैंडस्केप। और उस बेसिस से अगर देखा जाए तो ये डार्क एल्व्स एक्चुअली में अबव द ग्राउंड और अंडरग्राउंड दोनों जगह जो है रहते हैं। और उस बेसिस से अगर देखा जाए तो द डार्क वर्ल्ड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग जगह निकल के आती है। एंड स्पेसिफिकली डार्क एल्व्स के पास हमें उनके खुद के पोर्टल्स देखने को मिले हैं, जिसके मदद से वो एंटायर 10 रियल्म्स में कहीं पे भी जो है खुद को टेलीपोर्ट कर सकते हैं, ट्रैवल कर सकते हैं। Now due to their appearances dark elves को बेसिकली काफ़ी बुरे तरीके से ट्रीट किया जाता है इन द 10 realms, और इसी वजह से वो जनरली काफ़ी ज़्यादा हॉस्टाइल हमें देखने को मिले हैं। एंड उस बेसिस से डार्क एल्व्स कहीं ना कहीं हमें विलन लाइक कैरेक्टर्स देखने को मिलते हैं, और इसी वजह से जो डार्क वर्ल्ड है, वार्तलहाइम है, वो भी एक काफ़ी ज़्यादा वियर्ड येट इंटरेस्टिंग प्लेस निकल के आता है 10 रियल्म्स में से।
Next up we have Niflheim. Niflheim हमें the realm of the dead देखने को मिला है, जो बेसिकली लोकेट है beneath the third root of Yggdrasil. और उस बेसिस से अगर देखा जाए तो it is the far northern region of icy fogs, mist and darkness, जिस बेसिस से ही इसे रियल्म ऑफ डेथ कहा जाता है। और हेल भी निफलहाइम में ही लोकेटेड है, जहां हेला हमें निफलहाइम की रूलर देखने को मिली है। और उस बेसिस से अगर देखा जाए तो निफलहाइम एक काफ़ी फक्ड अप प्लेस निकल के आता है, जहां काफ़ी सारे डिफरेंट डिफरेंट स्पेसिफिक जगहें भी मौजूद है। यहाँ हमें एक प्राइमोर्डियल वॉइड देखने को मिला है that existed prior to the creation of the manifest universe. साथ ही साथ यहाँ हमें तीन ऐसे कुएं भी देखने को मिले हैं जिन्हें एक ड्रैगन प्रोटेक्ट करता है, जिनमें काफ़ी ज़्यादा स्पेसिफिक एबिलिटीज़ और पावर्स छुपी हैं। और उस बेसिस से अगर देखा जाए तो निफलहाइम एक काफ़ी ज़्यादा फक्ड अप प्लेस निकल के आता है, because it is a realm of plagues and death, और वही सब चीज़ इसे काफ़ी ज़्यादा डिप्रेसिंग और डार्क बना देता है। Next up we have Muspelheim. Muspelheim हमें the realm of the fire demons देखने को मिला है। यहाँ fire demons fire giants exist करते हैं। Muspelheim is located in the lower region of the world tree and it is a realm of eternal fire and the home of fire giants and fire demons. और सर्टर भी यहीं रिसाइड करता है। अब अगर देखा जाए तो मुस्फलहाइम के बारे में जो है ज़्यादा कुछ बताने का हमारे पास है नहीं, क्योंकि ये टोटली एक फायर से भरी हुई जगह है। यहाँ का जो आग है वो कभी बुझता नहीं है और उस बेसिस से मुसलफलहाइम जो है बेसिकली फायर डीमंस को जो है रिप्रेजेंट करने का काम करता है। और जब कभी भी रैग्नारोक आता है, यानी कि एसगार्ड का अंत आता है, तब मुस्फलहाइम एसगार्ड पे हमला करता है और सर्टर एसगार्ड को डिस्ट्रॉय कर देता है, which is an endless cycle. और उस बेसिस से अगर देखा जाए तो मुस्फलहाइम में हमें काफ़ी सारे जगहें देखने को मिली हैं, such as palace of the queen of cinders, the burning throne, Surtur's abyss, the burning sea. ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें निकल के आती हैं जो सभी इटर्नल फ्रेम से जुड़ी हैं, जिसके वजह से वो कॉन्स्टेंटली जो है फायर एमिट करती रहती हैं। और उस वजह से मुस्फलहाइम बेसिकली एक फायर का रियल्म निकल के आता है। Last but not the least, heaven. Heaven हमें द टेंथ रियल्म देखने को मिला है, which is the realm of the angels. Now basically काफ़ी मिलेनियम पहले एक काफ़ी बड़ी वॉर हुई थी एंजल्स और एसगार्डियंस के बीच में, जिस वॉर में ही बेसिकली एसगार्डियंस ने एक्चुअली में एल्दर्फ को खो दिया, जो एक स्पेसिफिक इंडिविजुअल थी, जो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट इंडिविजुअल थी। और उसी टेरिबल लॉस की वजह से ओडिन ने अपनी पावर्स के मदद से, स्पेसिफिकली ओडिन फोर्स के मदद से एंजल्स के एग्जिस्टेंस को मिटाने की कोशिश की। एंड फिर उसने टेन रियल्म्स में से बेसिकली एक रियल्म जो कि ऑब्वियसली हेवन था, उसे एक्चुअली में कट ऑफ कर दिया and hid it so well in another dimension that it would never be able to part of Asgard's legend.
और उसके बाद इवेंचुअली हमें ये पता चलता है कि जो एल्ड्रिफ थी, जो स्पेसिफिक इंडिविजुअल थी, वो एक्चुअल में मरी नहीं थी, वो बच चुकी थी और उसे वहीं हेवन में रेस किया गया था और फिर उसे नाम दिया जाता है एंजेला, जो एक्चुअली में थॉर और लोकी की एक लॉन्ग लॉस्ट सिस्टर निकल के आती है, जिसकी वजह से थॉर और लोकी आगे चल के हेवन के एग्जिस्टेंस को रीओपन करते हैं और फिर इवेंचुअली हेवन जो है टेन रियल्म्स में वापस आ जाता है, उसका डायमेंशन दोबारा से खुल जाता है। जिस बेसिस से अगर देखा जाए तो हेवन के बारे में हमें ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दी नहीं गई है, इसके जो है कह सकते हो कि एग्जिस्टेंस को ज़्यादा टाइम पहले ही रिवील नहीं किया गया था एंड इसी वजह से हमें बस इतना पता है कि यहाँ एंजल्स एग्जिस्ट करते हैं, बट इससे रिलेटेड ज़्यादा कुछ हमें जानने को नहीं मिला है। And no, it is not similar to the Biblic heaven, it is a completely different realm, but फिर भी ये हमें कह सकते हो कि टेन रियल्म्स का एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट देखने को मिला है। सो गाइज ये थे टेन रियल्म्स जो हमें एसगार्डियन कॉस्मोलॉजी के अंदर देखने को मिले हैं इन मार्वल कॉमिक्स। तुम लोग नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो कि तुम लोग को स्पेसिफिकली इन टेन रियल्म्स में से किस रियल्म का इन कह सकते हो कि कॉन्सेप्ट सबसे ज़्यादा पसंद है, एंड तुम लोग नीचे कमेंट सेक्शन में ये भी बता सकते हो कि इनमें से किस रियल्म के बारे में तुम्हें नहीं पता था। सो गाइज ये थी वीडियो मार्वल कॉमिक्स के टेन रियल्म्स को लेके। आई होप्स कि तुम्हें वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को अपना थम्स अप देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। चैनल पे इनकेस अगर कहीं से भी नया आए तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब भी कर लेना। तुम मुझे Instagram पे भी चेकआउट कर सकते हो, लिंक तुमको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं मिलता हूँ तुमसे ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, stay tuned, stay awesome.